जिस तरीके से राजस्थान विश्वविद्यालय ने एमपेट परीक्षाओं का आयोजन करवाया, एमपेट परीक्षाओं को लेकर के विद्यार्थी काफ़ी समय से परेशान हैं। उसके अंदर चाहे से आरक्षण की समस्या हो, चाहे से उनके इंटरव्यू के लिए दो गुना लोगों को बुलाने के लिए हो, इसके साथ साथ जिस तरीके से अन्य और मुद्दे हम देखते हैं कि राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर पत्रकारिता विभाग के थर्ड सेमेस्टर के इंटरनल के बच्चों को उन्होंने फेल कर दिया। किस तरीके से हम ये भी देखते हैं कि राजस्थान विश्वविद्यालय में लगातार अनियमितताएं आ रही है, अवैध वसूली हो रही है, कभी बैग जमा करने के नाम पर तो कभी हेलमेट। इन मांगों को लेकर के हमने राजस्थान विश्वविद्यालय की कुलपति महोदय को दो से तीन बार अवगत करवाया, लेकिन इस पर कोई निष्कर्ष नहीं निकला। फिर हमने सोचा कि राज्यपाल महोदय को हम ज्ञापन सौंपे। जब हमारे राजस्थान विश्वविद्यालय, राजस्थान के तमाम विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति हमारे राज्यपाल महोदय होते हैं, तो हमने उनको ज्ञापन देने का कार्यक्रम करा, लेकिन उससे पहले मुझे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया राज्यपाल साहब के आने से पहले। उसके बाद में हमने शांतिपूर्वक केवल ज्ञापन देने हम वहां गए। हमें नहीं पता था कि किसी प्रकार का कोई राजकार्य उनके बाधा उत्पन्न होगी या फिर कोई अन्य चीज। हम केवल और केवल छात्रों की मांगों को लेकर के गए थे और बिल्कुल शांतिपूर्वक गए थे। हमने ये देखते हैं कि उस मीटिंग हॉल में कोई मीटिंग का आयोजन था या नहीं था, लेकिन इतना कुछ कार्यक्रम शुरू भी नहीं हुआ था। हमने ले जाकर के राजस्थान विश्वविद्यालय के कुलपति महोदया को हमने ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन सौंपने के बाद में उन्होंने हमारे को कहा कि हम इन्हीं विषयों पर आज हम बातचीत करेंगे। इतने बातचीत करने के बाद में हम लगभग लगभग एक से डेढ़ घंटे राजस्थान विश्वविद्यालय के कुलपति सचिवालय के अंदर बैठे। कुलपति सचिवालय के अंदर बैठने के बाद में हमारी अच्छी और सार्थक वार्तालाप हुई, कुछ मुद्दों पर हल भी निकला। लेकिन जैसे ही हम देखते हैं कि कुछ ही देर बाद में पुलिस प्रशासन द्वारा हमारे को परेशान किया गया, हमारे ऊपर अनर्गल मुकदमे लगा दिए गए, झूठे मुकदमे लगा दिए गए। मैं राजस्थान विश्वविद्यालय का इकाई अध्यक्ष होने के नाते और प्रदेश के अंदर मैं प्रवक्ता होने के नाते ये बातें मैं उठाता रहता हूं कि जिसमें छात्र हितों का संज्ञान ले सके। लेकिन मुझे रात को साढ़े ग्यारह बजे जब मैं कहीं पार्क में घूम रहा था तो घूमते घूमते मुझे पुलिस प्रशासन आता है, रात को गिरफ्तारियां होती है और मुझे अकेले को थाने में बंद किया जाता है। कोर्ट से मुझे जरूर हमारे देश की न्यायपालिका से मुझे राहत मिली, मुझे जमानत मिली, लेकिन कब तक? क्या वास्तव में राजस्थान विश्वविद्यालय में छात्रों की आवाज उठाने वालों को आप लगातार मुकदमे दर्ज करवाते रहोगे?
तो कौन इन छात्र हितों की लड़ाई लड़ेगा? साथ ही साथ राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर कई समय से छात्र संघ चुनाव बंद होने के कारण ये प्रशासन बिल्कुल तानाशाह हो चुका है। इस प्रशासन के तानाशाही रवैये के खिलाफ nsui आवाज उठाती रहेगी, लेकिन हमें यह भी सोचना पड़ेगा कि किस तरीके से गरीब मजदूर का बेटा जो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटियों में नहीं पढ़ पाता, वो इन यूनिवर्सिटियों में कैसे सर्वाइव करेगा। amardeep परिहार, nsui प्रदेश प्रवक्ता, राजस्थान।